है गाइस कैसे हैं आप लोग वेलकम तूदा वीडियो इस वीडियो में डिसकस करेंगे करेंट फेस 9 अफ जुलाइ 2019 के सबसे बहले हम देख लेते हैं इस वीडियो के हाइलेट्स को इस फिर हम डिसकस करेंगे बीएस जो की है बॉर्डर सेक्यूर्टी फोर्स उनके नहीं ओम गाउट के हैं उसके हम डिसकस करेंगे एक इंडियन अथ्लीट के बारे में जिनने दो इंटरनाशनल गोड़ जीतेय एक वीक में फिर हम करेंगे एक एक्सेलेंट अवार्ड जो कि अजय बांगा और अजीम प्रेम जी को मिलेगा और फाइनली हम डिसक्स करेंगे क्या अपडेट आर भी है रिजर्व बैंक आफ इंडिया से हम चलते अपने फर्स फैक्ट पे बीएसेप ने लॉंच कर दिया अपरेशन सुधर्शन पाकिस्तान इंडिया बॉर्डर है जो पंजाब जम्मू में उधर तो जो यह में मोटिव इस ऑपरेशन को लॉंच करने का हुई है कि इस बॉर्डर की जो प्रोटेक्शन है जो यहां पर इंसर्जंसी को रोपने की कोशिश है वह बीएसेप उसको और स्ट्रॉंग करें और बढ़ा है तुम डिसकस करते हैं इस अपरेशन के आर्में तो इस अपरेशन को लॉंच किया गया था जुलाया फर्स को यह कवर करेगा इंटायर 1,000 किलमेटर लेंथ इंडिया पाकिस्तान इंटरनाशनल बॉर्डर की यह कश्मीर में जो पाकिस्तान कश्मीर है और जो वहां पर लाइन अफ कंटोल है उस एरिया में यह उपरेशन को नहीं चलाया जाएगा इंटरनाशनल बॉर्डर पे चलाया जाएगा जो कि जम्मू से स्टार्ट होता है जम्मू और पंजाब में इस एकसे इस के अंदर बियस अपने सारे रिसोर्से सारी अपनी मिशिनरी सारे ट्रूप्स को लगाएगा और जो फॉर्वेड एरिया वहां पर यह उप्रेशन को चलाया जाएगा जो जम्मू है वहां पर 485 किलोमीटर का बॉर्डर पाकिस्तान के साथ और जो पंजाब है वहां पर 553 किलोमीटर का बॉर्डर जो कि आगे राजिस करना इसके हेड़कोर्टर से न्यू डेली इसके फाउंडर थे श्री के फ रूस्तम जी इसको बनाया गया था 1 दिसेंबर 1965 को जो मिनिस्टर रिस्पंसिबल है वह है अमिच जो कि है मिनिस्टर आफ होम अफेज क्योंकि सेंट्र आं पुलिस फोर्स की यहां पर बात उठी ह बाकी जो इसके लावे जो शिक्स सेंट्र आं पुलिस फोर्स है वह कौन-कौन सी इं तो सबसे पहले असां राइफल प्र बाष्ट सेंट्र इडाया पुलिस जिसको सीसे बोलते हैं इनको जाथ तर अब जालतर एरपोट पे या फिर डाम पे जो बढ़िश्ट्री शे रेल कि वे क्वेशा टीकल स्टीफ डाय वर्जन और ब्रहमोज मिसाइल सेक्सेस्फफली टेसफरी तो इब कि यह पॉसिबल है कि हम इस मिसाइल सिस्टम की जो रेंज होती है जहां तक यह एकुरेटली फाय कर सकती है और अपने टार्गेट को हिट कर सकती है अब उसको बढ़ाया जो कि इंडिया अब पार्ट है जिससे हमको टिकनोलोजी मिल सकती है कोई और किसी फॉरन कंट्री से इस मिसाइल सेक्टर में इंडिया पूरी दुनिया में अकेली ऐसी कंटी है जिन्होंने एक लॉंग रेज मिसल को जो इतनी है एक फाइटर जेट से फायर किया था इंडियन साउंड उसको मैश बोलते है तो 2.8 मैट पे जाती है और एक हैविएस वेपन है जिसको की एक सुखोई 30 फाइटर जेट से फायर किया गया था थोड़ा मिस मिसाइल सिस्टम के आर में जान लेते हैं तो एक मीडियम रेंज रांप जेट सूपर सॉनी क्रूज मिसाइल सिस् और इसके मैनुसेक्सिर हैं ब्रहमोस एरोस्पेस लिमेटेड हम चलते हैं अपने थर्ड फैक्ट पे इंडिया ट्रेन करेगा 1,800 बांगरदेशी सिवल सर्वेंट्स नाशनल सेंटर फार गुड गुवर्नस इसको एंसी जी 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 बोलते है मसूरी में तो हम इस फैक्ट को समयत है जो यह प्रोजेक्ट है कि 2019 से 2025 तक चलेगा और यह प्रोजेक्ट चलेगा कि एक MOU जो साइन हुआ था फेब 2019 में भाणग जो आज से 500 बांगलाव सेवल सर्वेंट्स को ट्रेन किया गया था तो हम ढूंते के वाड़ होगरे तो नाशनल सेंटर पर गुर्ट गुवर्नस एक इंस्यूट है जिसका में काम देके तो इंडिया के जो सेवल सर्वेट सेंट जो की आगे जाके के बहुत सारी पोस्ट उनको समाली है तो उनको ट्रेन करते हैं और इसके हेड़ ऑफिस है न्यू डेली हो चलते हैं अपने फोर्थ फैक्ट पे एम नागेश्पर राओ को अपॉइंट कर दिया गया है डीजी फायर सर्विसे सिवल डिफेंस और होमगाड के हम इस फैक्ट को इदिश्न डीटर जनल सीडेंक हम चलते हैं पने नेक्सष फैक्ट है एक हिंडियान स्प्रिंटर हैं मत्あ और इन झीट्रर एक वीकंडव वेकंड है आफिंडिया के लिए और इंडिया का जो रिकॉर्ड होल रहा है 400 में हम चलते अपने सिक्स टैक्ट पे Mastercard के CEO और प्रेजेंट अजे बंगा और विपरो के चेर्मेन अजीम प्रेम जी को मिलेगा Excellence Award from US-India Strategic Partnership Forum USISPF तो इनको यह जो यह Award मिलेगा Global Excellence Award USISPF के यह 2nd Annual Leadership Summit जो कि वाशिंग्टन में होगा July 11th को इसमें यह Award दिया जागा Gerard Kushner जो कि सीडनियर एडवाइजर ने प्रेजेंट आफ उनाइट सेट के वह प्रेजेंट करेंगे यह Award Mastercard के CEO अजे बंगा और विपरो के चेर्मेन अजीम प्रेम जी को कि उत्तराखंड को बेस्ट परफार्मिंग स्टेट बेटी बचा और बेटी पड़ाओ स्की में जो उसके अंदर उत्तराखंड को बेस्ट परफार्मिंग स्टेट का वार्ड मिला तो उत्तराखंड को बेस्ट परफार्मिंग स्टेट का वार्ड मिला अंदर नाशनल प्र पर ने इसको government of India ने शुरू किया था और इसका जो main aim है वही है कि awareness और लोगों को पताएं जिससे efficiency बड़े जो कि इंडिया में इंडियन गर्ल्स के लिए जो की छोटी बच्चे उनके लिए जितनी भी सर्विस्सें वह इसकेंडर कवर कि जाती है इसको लांच किया गया था 2015 में और यह जो सेक्टर कवर करती है वह एजूगेशन सेक्टर कवर करती है जो आज का मैना last factor होई है कि मदद मिलेगी जो भी RBA जितने भी rate cuts करना चाहता है RBA ने अनौस किया था लिक्विडिटी वैक्स्टॉक टू इंप्लेमेंट NBFC जो कि नाशनल बैंकिंग फाइनेंशल कांपनी और यह जो अनौसमेंट ही हुई थी यह जो हमारे फाइनाइस मिस्टर निर्मा सीतारमन उन और यह facts को इस तरह से बनाने कोशिश करता हूं कि यह आपको जो भी exam के आप त्यारी करें उसमें अपकी help करें तो thank you guys and have a successful day